Welcome to the Burning Study. दोस्तों, आज की इस Video में हम बात करेंगे Haryana CET का जो अभी एग्जाम का जो पैटर्न है उसमें पहली स्टेज से लेकर लास्ट स्टेज तक भर्ती जो प्रक्रिया कंप्लीट होगी वो कैसे होगी। तो देखिए भाई, ये है एक अपडेट। अपने भोपाल सिंह खदरी जो HSSC के चेयरमैन हैं, उन्होंने कल एक इंटरव्यू दिया है जिसमें सारी चीज़ें जो हैं वो बिल्कुल अच्छे तरीके से क्लियर कर रखी हैं। तो मैं आपको सारी चीज़ें समझा देता हूँ कि भाई कैसे कैसे ये जो है ये भर्ती प्रक्रिया जो है पूरी होगी। सबसे पहली बात अगर हम करें तो भाई बत्तीस हजार टोटल कुल आवेदन है, 420 जो हैं वो यहाँ पर कैटेगरी हैं। और इसके लिए देखिए भाई यहाँ पर जो अभी जो फॉर्म भरे जाएँगे ना वो अगले सप्ताह तक भरे जाएँगे। मतलब आप ये मान सकते हो सात दिन का टाइम और लगेगा अभी फॉर्म भरने में। तो अभी सात दिन का टाइम तो पक्का लगने वाला है। साथ में जो एग्जाम जो डेट है शायद वो भी आपकी थोड़ी चेंज होंगी, थोड़ी आगे शिफ्ट हो सकती हैं, क्योंकि अभी एग्जाम डेट के बारे में किसी ने कुछ नहीं बोला। लेकिन मुझे लगता है कि भाई सात दिन बाद अगर पोर्टल ओपन होता है तो यहाँ पर जितना टाइम नहीं है कि वो एग्जाम के लिए फॉर्म भी भरवा ली जाए और बाद में उसके लिए जो डाटा उनको कलेक्ट करना है, एडमिट कार्ड जारी करने हैं, वो कर पाएँ। तो भाई टाइम शायद लगेगा, अभी थोड़ा डिले होगा आपका एग्जाम। लेकिन आपकी जो भर्ती प्रक्रिया जो होगी वो कैसे होगी, तो देखिए भाई यहाँ पर बोला है साफ साफ, पहले आपका जितनी भी वैकेंसी होंगी उसके चार गुना बच्चे को बुलाया जाएगा। अगर वैकेंसी कम है तो वहां पर कुछ बच्चे ज्यादा बुलाए जा सकते हैं। लेकिन यहां पर एक चीज और दिमाग में आती है कि भाई देखो, अगर मान लीजिए एससी की वैकेंसी तीस है, ओबीसी की वैकेंसी मान लीजिए चालीस है, अगर जनरल की वैकेंसी पचास है, तो ये कैटेगरी वाइज इतने गुना बुलाए जाएंगे। ये बात आपको नोट करने की है कि कैटेगरी वाइज इतने बच्चे क्या है बुलाए जाएंगे। तो अब अगर हम बात करें तो देखिए भाई नीचे अगर हम आते हैं कि भाई कैसे आवेदन होगा, तो सबसे पहले क्या है, अपनी जैसे ही पोर्टल ओपन होगा, पोर्टल ओपन होते के साथ में आपको अपना वन टाइम जो रजिस्ट्रेशन नंबर है ना, जो मोबाइल नंबर है वो डालना पड़ेगा। डालने के बाद में आपका जो पूरा डाटा जो है वो खुल जाएगा। उसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने पड़ेंगे, जो आपकी क्वालिफिकेशन जो नई, मतलब अगर आपने ग्रेजुएशन कर ली है या फिर कोई और डिग्री की है, कुछ भी किया आपने, तो वो आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा। उसके बाद में, उसके बाद में आपको फॉर्म जब आप भरोगे तो आपको बताएगा कि भाई आपने इस इस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हो। क्योंकि जैसे मान लीजिए आपने डाला बीकॉम, मैंने बीकॉम कर रखी है, तो मेरे पास में वो सारी वैकेंसी आ जाएंगी जो बीकॉम के बेस पे मैं भर सकता हूं। तो वैकेंसी पे मैं टिक करूंगा, तो अगर किसी वजह से अगर ऐसी कोई वैकेंसी आपके सामने आएगी कि भाई जिसके लिए आप एलिजिबल नहीं है लेकिन आप टिक मारते हैं, तो वो आपको अपने आप शो कर देगा कि भाई इसके लिए आप एलिजिबल नहीं हैं, आप दूसरे के लिए ट्राई कीजिए। तो मतलब यहां पर अगर एलिजिबल हैं तो बिल्कुल टिक हो जाएगा आसानी से, अगर नहीं एलिजिबल हैं तो वहां पर एक पॉपअप विंडो आएगी जिसमें आपको शो हो जाएगा कि आप एलिजिबल इसके लिए नहीं है। उसके बाद में क्या होगा, ये तो है आपके फॉर्म भरने का तरीका। आप फॉर्म भर देंगे, फॉर्म भरने के बाद में क्या है, जो आयोग क्या काम करेगा, कैटेगरी वाइज आपके चार गुना या फिर पांच गुना, जो भी कैटेगरी में अगर कम बच्चे हैं तो वहां पर पांच गुना बच्चों को बुलाएगा, अगर ज़्यादा है तो वहाँ पर चार गुना बच्चों को बुलाएगा। कैटेगरी वाइज यहाँ पर डाटा उठाएगा। उन बच्चों का क्या है, एग्ज़ाम लिया जाएगा। जैसे ही एग्ज़ाम हो जाएगी तो एग्ज़ाम के बाद में जो रिज़ल्ट होगा वो ऐसे जारी नहीं होगा। वो भाई देखो, रिज़ल्ट जारी करने के बाद में भी एक प्रीफरेंस भरवाई जाएगी कि भाई आप हैं पाँच पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं नौकरी लगने के लिए, तो आप कौन सी वैकेंसी में आप जाना चाहोगे, तो आप प्रेफरेंस भरोगे कि भाई मुझे पहले नंबर पर मान लीजिए आप जेई बनना चाहते हैं तो पहले नंबर पर डाल दिया, मान लीजिए एग्जामिनर बनना चाहते हैं तो एग्जामिनर डाल लिया, जो भी आपकी पोस्ट है वो आप वहाँ पर डालेंगे कि भाई मुझे पहले नंबर पर ये चाहिए, दूसरे नंबर पर ये चाहिए, तीसरे नंबर पर ये चाहिए। जितनी भी वैकेंसीज के हिसाब से आप क्वालिफाई करोगे तो वो वैकेंसी के हिसाब से आपको डालना पड़ेगा। अब मान लीजिए आपका स्कोर अच्छा है तो आपको पहली प्रीफरेंस मिल जाएगी, लेकिन मान लीजिए पहली प्रीफरेंस में जो बच्चे हैं, कुछ बच्चे मान लीजिए वैकेंसी कम है, तो वहाँ पर उन बच्चों का सिलेक्शन होगा जिनका नंबर आपसे ज्यादा है, तो यहाँ पर फिर आपको पहली प्रेफरेंस नहीं मिलेगी, आपको सेकंड प्रेफरेंस के लिए चेक किया जाएगा। तो ये रिजल्ट में तो काफी टाइम लगेगा, लेकिन यहाँ पर एक चीज और सामने निकल के आती है, अगर आप ध्यान से देखो तो भाई देखो सबसे जो बड़ा ग्रुप जो बनता है वो बनता है भाई 6000 बच्चों का, जो कि आपका मतलब कि ग्रेजुएशन लेवल पे कॉमन एग्जाम है, वो 6000 के आसपास बच्चे हैं। तो अगर हम अंदाज लगाएँ तो वहाँ पर आपके चार गुना अगर बच्चे बुलाते हैं तो 25,000 बच्चों को बुलाया जाएगा, और कहीं ना कहीं ये 25,000 बच्चे वही होंगे जो आप मान लीजिए 25,000 तो ऑल मतलब हर एक बच्चा भर सकता है, जिस बच्चे ने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखी है वो तो बच्चा 25,000 में आराम से आ जाएगा, ठीक है। तो जो बच्चे 25,000 में आते हैं वो कहीं ना कहीं और भी वैकेंसी में, मान लीजिए कुछ ऐसी वैकेंसी होंगी जो बीकॉम के लिए एलिजिबल होंगी तो बीकॉम वालों के लिए भर रखा होगा, कोई मान लीजिए बीटेक वालों के लिए भर रखा होगा, कोई बीएससी वालों के लिए भर रखा होगा, तो वो वहीं पर भी बटे हुए हैं। तो मतलब की बात यहां पर यह है कि जो टोटल बत्तीस हजार बच्चे जो एग्जाम देने के लिए बोला है ना, जो मतलब बत्तीस हजार वैकेंसी है, उनमें से बच्चे तो कितने हैं, लगभग पच्चीस हजार तो ये है मान लीजिए, और थोड़े बहुत ऐसे बच्चे होंगे जिन्होंने ग्रेजुएशन नहीं कर रखी, सिर्फ प्लस टू कर रखी है, तो वो प्लस टू बेस पे हो जाएँगे। तो सीधी सीधी बात यहां पर यह है, जितने भी सीईटी के टॉपर बच्चे हैं पच्चीस हजार के आसपास, वो सारे लगेंगे भाई। मतलब बात यह है वो सारे लगेंगे हंड्रेड परसेंट। क्यों? क्योंकि मान लीजिए आपने फॉर्म भर दिया, ठीक है, आपकी पहली वैकेंसी के हिसाब से आपके पास काफी वैकेंसी हैं, अगर बत्तीस हजार वैकेंसी है तो सिलेक्शन तो पच्चीस हजार का ही मतलब होगा। अरे पच्चीस हजार का सिलेक्शन होना, वैकेंसी बत्तीस हजार है, कोई बच्चा कहीं चला जाएगा, कोई कहां चला जाएगा, एक ही वैकेंसी भर, भर सकता है। तो ये सीधी सीधी बात यहां पर यह है, जितने भी बच्चे एग्जाम देंगे ना सीईटी का, जो जिनका एडमिट कार्ड जारी करेगा HSSC, वो ये समझ लो लग गए। एक परसेंट उम्मीद है कि भाई उनकी किस्मत खराब हो और वो स्कोर नहीं कर पाए अच्छा, तो वो रह सकते हैं, अदरवाइज तो रहने का मतलब ही नहीं है भाई।
ठीक है, तो ये चीज़ दिमाग से निकाल दो। देखो यहाँ पर यह चीज़ ये है भाई, चार गुना बच्चे बुलाएंगे तो पच्चीस हज़ार बच्चे ही उठाएंगे, क्योंकि सबसे बड़ा ग्रुप जो है वो छः हज़ार के आसपास का है। तो पच्चीस हज़ार बच्चे तो वो हंड्रेड परसेंट लगेंगे, इस पोस्ट में नहीं तो किसी और में लगेंगे। समझ रहे मेरी बात को? तो ये चीज़ आपको बतानी थी। वैकेंसी के हिसाब से सिलेक्शन उनका हंड्रेड परसेंट होना है, लगभग लगभग बच्चे लग जाएंगे और थोड़े बहुत बचेंगे तो भाई उनके लिए अगली बार तैयारी करना। लेकिन यहाँ पर क्या है, जिस तरीके से इन्होंने जो पूरा प्रक्रिया बनाई है उस हिसाब से जो है सब बच्चे लग जाएंगे। बाकी रही बात सीईटी का जो अभी कोर है दोबारा से मतलब बनाना है, तो वो जो है वो आपके एग्जाम डेट के जो भी मतलब फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है उसके बाद में जारी किया जाएगा। और इसके साथ में ही यहाँ पर एक चीज़ और बोली है कि भाई एक लाख इक्यावन हज़ार बच्चे जो है ना, वो जिन्होंने डाटा में संशोधित करवाने के लिए या तो क्लेम किया है या फिर क्लेम नहीं किया है, तो उनका डाटा जो है वो चेंज होगा। साथ में ईएसपी के कुछ पद भी आएंगे, तो ये भी सीईटी के अंदर ही आने वाले हैं। तो ये कुछ वैकेंसी के बारे में सारी चीज़ मैंने आपको बता दी। Video पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much.